हेलो बच्चों, Gangwar institute for NEET channel पे आप सभी का स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर Hariom Gangwar और बेटा एनटीए जो अपना टेस्ट करा रहा है, बेटा मॉक टेस्ट करा रहा है, उसको लेके बच्चे काफ़ी परेशान हैं। तो लगातार हम क्या कर रहे हैं कि जो एनटीए ने टेस्ट कराए हैं उनके सोल्यूशन को यहाँ पर अपलोड करें और यहाँ पर बेटा कोशिश हम ये करते हैं कि चारों ऑप्शन आपको समझा दिए जाएं ताकि जो एनसीईआरटी के बाहर के क्वेश्चन हैं वो भी आप इजीली सॉल्व कर पाएँ। तो यहाँ पर बेटा एनटीए का जो टेस्ट नंबर फाइव है उसके बायोलॉजी के नब्बे क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे और जल्दी फिजिक्स और केमिस्ट्री के सोल्यूशन भी अपलोड करना हम स्टार्ट कर देंगे। तो बेटा अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करेंगे और आखिर तक देखेंगे। तो अब इसको फॉरवर्ड करके भी आप देख सकते हैं, चीज़ें आपकी समझ में आएंगी। चालीस पैंतालीस मिनट में आप नब्बे क्वेश्चन आसानी से कवर कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। What is true about exotic breed. Exotic breed के लिए पूछा गया क्या सही है। तो बेटा पहले ये जान लें एक्सॉटिक ब्रीड कहते हैं किसे। एक्सॉटिक बेटा कहा जाता है कि ऐसी ब्रीड या ऐसी स्पीसीज जिन्हें किसी दूसरी कंट्री से लाया जाता है उन्हें एक्सॉटिक या एलियन स्पीसीज के नाम से जाना जाता है। तो बेटा जो एक्सॉटिक ब्रीड होती है इनको ग्रो कराने के लिए स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट की ज़रूरत होती है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा, बाकी तीनों ऑप्शन यहाँ पर गलत होंगे। जैसे बी ऑप्शन में लिखा है स्टर्डी एंड लो यील्डिंग, ज़्यादातर एक्सॉटिक ब्रीड हाई यील्डिंग होती है। जैसे हमारे देश में जो जर्सी गाय है वो एक एक्सॉटिक ब्रीड है लेकिन उसकी यील्ड ज़्यादा है। सेकंड क्वेश्चन बेटा क्या करें, secretion of androgen by Leydig cell of testis is under the regulatory influence of. बेटा लेडिग सेल एंड्रोजन का सिक्रीशन करती है और लेडिग सेल के ऊपर एल एच नाम का हार्मोन एक्ट करता है जो एनसीईआरटी ने लिखा है। लेकिन बेटा यहाँ पर ऑप्शन एल एच है नहीं, तो एल एच का ही एक नाम और है, that is I C S H, interstitial cell stimulating hormone. और लेडिग सेल को हम क्या कहते हैं, लेडिग सेल को हम इंटरस्टिशियल सेल कहते हैं और एल एच को क्या कहते हैं, इंटरस्टिशियल सेल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। आप आसानी से दोनों को लिंक कर सकते हैं, लेकिन ये टर्म एनसीईआरटी में बेटा आपको नहीं दिया गया है। Question number three, the total number of species that are known and describe range between. ये बेटा आपको बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में भी दिया गया है, लिविंग वर्ल्ड में भी दिया गया है कि टोटल नंबर ऑफ स्पीसीज जो डिस्क्राइब की जा चुकी हैं उनका number one point seven to one point eight million या सत्रह से अट्ठारह लाख है। क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा गया which of the following statement is correct about the circulatory system of Annelida. अब बेटा ये भी एनसीईआरटी में जिक्र इसका नहीं है। एनिलिडा यानी अर्थवर्म की केचुए की बात करें तो इसमें जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट होता है बेटा हीमोग्लोबिन होता है और इसका हीमोग्लोबिन प्लाज्मा में डिसॉल्व होता है, ध्यान दीजिएगा।
हमारे पास भी हीमोग्लोबिन और हमारा हीमोग्लोबिन आर बी सी में है, प्लाज्मा में नहीं, लेकिन अर्थवर्म में आर बी सी नहीं होती, इसलिए वहाँ पर हीमोग्लोबिन जो होता है बेटा वो प्लाज्मा के अंदर डिसॉल्व होता है। और कॉकरोच की अगर बात करें तो कॉकरोच में हीमोग्लोबिन या कोई भी रेस्पिरेटरी पिगमेंट पाया ही नहीं जाता है। Question number five, which of the following option is correct. तो बेटा यहाँ पर जैसे पहला ऑप्शन दिया गया lipoprotein is equal to protein plus lipid, एकदम सही है। दूसरे में लिखा क्रोमोप्रोटीन प्रोटीन प्लस लिपिड, बेटा ये गलत हो जाएगा। क्रोमोप्रोटीन क्या होता है बेटा, इसमें कलर्ड सब्सटेंस और प्रोटीन होती है, जैसे हीमोग्लोबिन एक क्रोमोप्रोटीन है बेटा। तो ये आपसे इनकरेक्ट पूछा तो यही इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपका हो जाएगा बी ऑप्शन। सी में क्या लिखा, nucleoprotein protein plus nucleic acid, जैसे न्यूक्लियोप्रोटीन का एग्जाम्पल हमारे पास हो जाएगा राइबोसोम। राइबोसोम में प्रोटीन भी है और न्यूक्लिक एसिड के तौर पे आर एन ए पाया जाता है। वायरस भी न्यूक्लियोप्रोटीन होते हैं क्योंकि उनमें भी प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड पाई जाती है। ग्लाइकोप्रोटीन डी ऑप्शन में लिखा प्रोटीन प्लस कार्बोहाइड्रेट, ये भी सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे एक फिगर बेटा यहाँ पर आपको दिखाया गया है कि फीमेल मदर से जो बीमारी है बेटा वो सन में जाती है और मेल फादर से डॉटर में जाती है, है ना। अब आपसे पूछा गया which of the following condition could be example of this pattern. तो बेटा इस पैटर्न को कहते हैं क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस। इस पैटर्न को कहा जाता है क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस। और क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस कहाँ पर मिलती है, X sex linked recessive disorder में। X sex linked recessive disorder, ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का है बेटा। तो अब चारों ऑप्शन में से haemophilia X sex linked recessive disorder है। हीमोफीलिया के अलावा अगर कलर ब्लाइंडनेस ऑप्शन दिया जाता तो वो भी सही ऑप्शन हो सकता। तो यहाँ पर बेटा आपको केवल याद नहीं, रट्टा नहीं मारना है, आपको कॉन्सेप्ट समझना है कि ये क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस है जो X sex linked recessive disorder में पाई जाती है। Question number seven, which of the following is a method of birth control. जो चार ऑप्शन दिए गए बेटा इसमें इंट्रा यूट्राइन डिवाइसेस जो होती हैं जैसे कॉपर टी हो गया, कॉपर सेवन हो गया, मल्टी लोड थ्री सेवेंटी फाइव हो गया, एल एन जी ट्वेंटी हो गया, लिपेज लूप हो गया, सब आई यू डी हैं जिसका यूज बर्थ कंट्रोल के लिए किया जाता है। बाकी जो तरीके बेटा आपको तीन दिए गए हैं ये ए आर टी के एग्जाम्पल। ए आर टी मतलब असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, ये बर्थ कंट्रोल नहीं करते बल्कि ये उन पर्सन की मदद करते हैं जो इनफर्टाइल कपल होते हैं, जिनको बच्चे पैदा नहीं होते, उनके लिए तीनों तरीके यूज़ किए जाते हैं। तो ये ए आर टी के method, assisted reproductive technologies. Question number eight, lacunae are connected with each other by. अब बेटा लैकुनी का मतलब स्पेस होता है। ये हमारी जो कॉम्पैक्ट बोन होती है बॉडी में उनमें लैकुनी मतलब स्पेसेस पाए जाते हैं और लैकुनी कनेक्ट होती है कैनालिकुलाई के द्वारा। इसका कहीं डिस्क्रिप्शन है, ये सीधे आप याद कर लीजिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन एम बी बी एस के लेवल का है, ये neet के लेवल का सवाल नहीं है। Question number nine, the two chromatid of a metaphase chromosome represent.
मेटाफेज क्रोमोसोम में बेटा क्रोमोसोम के अंदर दो क्रोमेटिड पाई जाती हैं ना, और आप जानते हैं कि एनाफेज में जो सेंट्रोमियर होता है जब वो स्प्लिट होता है तो दोनों क्रोमेटिड अलग हो जाती हैं और ये क्रोमोसोम को रिप्रेजेंट करती हैं। तो ऑप्शन ए करेक्ट होगा बेटा, replicated chromosome to be separated at anaphase. यही दो क्रोमेटिड जो हैं यही फ्यूचर के क्रोमोसोम हैं और ये दो क्रोमेटिड एनाफेज में एक दूसरे से सेपरेट हो जाती हैं। Question number ten, mark the correct option with respect to tissue location and its function. तो बेटा यहाँ पर जो ऑप्शन आपको दिए गए उसमें बी ऑप्शन आप देखिए, ब्रश बॉर्डर क्यूबॉइडल एपिथेलियम, ये पीसीटी रीजन में पाई जाती है और रीअब्जॉर्प्शन का काम करती है, एकदम सही आपको दिया गया ब्रश बॉर्डर क्यूबॉइडल एपिथेलियम। बाकी एनसीईआरटी में कहीं भी रेटिकुलर टिश्यू का या न्यूरोसिक्रेटरी एपिथेलियम का जिक्र नहीं है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Question number eleven, oral contraceptive help in preventing pregnancy by inhibiting. बेटा जो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल होती हैं जिन्हें हम माला डी के नाम से, माला एन के नाम से, गर्भ निरोधक गोलियों के नाम से जानते हैं, ये ओवुलेशन को रोकती हैं, इम्प्लांटेशन को भी रोकती है लेकिन ओवुलेशन को हम प्रेफर करते हैं। ओवुलेशन को रोकती है मतलब ओवुलेशन ही नहीं होता क्योंकि एग का फॉर्मेशन ही नहीं होता है, तो oral contraceptive pill ova formation या एग फॉर्मेशन को रोकती हैं। Question number twelve, phototropic and geotropic movement are linked to. बेटा फोटोट्रॉपिक मतलब लाइट की तरफ मूवमेंट और जियोट्रॉपिक मतलब ग्रेविटी की तरफ मूवमेंट। तो आप देखते हैं कि जो स्टेम होता है, सूट होता है, उसमें फोटोट्रॉपिक मूवमेंट होता है, रूट में जियोट्रॉपिक मूवमेंट होता है, रूट ग्रेविटी की तरफ ग्रो करती है और सूट लाइट की तरफ ग्रो करता है। और आपने अगर प्लांट फिजियोलॉजी में पढ़ा होगा ऑक्सिन के बारे में, तो ऑक्सिन की वजह से फोटोट्रॉपिक और जियोट्रॉपिक मूवमेंट होते हैं। एनसीईआरटी ने डायरेक्टली नहीं लिखा, लेकिन चार्ल्स डार्विन और फ्रांसिस डार्विन का जो एक्सपेरिमेंट था, जो कोलियोप्टाइल था वो लाइट की तरफ मूव करता था, वही फोटोट्रॉपिक मूवमेंट है। डायरेक्टली एनसीईआरटी में मेंशन नहीं है ये। Question number thirteen, select the incorrect statement. बेटा इनकरेक्ट स्टेटमेंट की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट पहला ऑप्शन आपको क्या दिया गया, V N T R, variable number of tandem repeat belong to class of mini satellite D N A, सही है, एनसीईआरटी ने दिया है। दूसरा ऑप्शन में लिखा D N A sequences, D N A sequencer work on the principle develop by Frederick Sanger, ये भी सही है। H G P was coordinated by U S Department of Energy and National Institute of Health, ये भी सही है। डी में लिखा हुआ है बेटा कि D N A fingerprinting pattern is not unique to an individual, जो कि गलत है बेटा। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का पैटर्न एक इंडिविजुअल के लिए एकदम यूनिक होता है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा क्योंकि आपसे इनकरेक्ट पूछा गया है। Question number fourteen, restriction enzyme work by cleaving. Restriction enzyme जैसे इको are one है बेटा, इन्हें रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम भी कहा जाता है, तो किसे कट करता है? Restriction endonuclease enzyme phosphodiester linkage को कट करता है। ये फास्फोडाइएस्टर लिंकेज को कट करता है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड को कट नहीं करता, ये आप ध्यान रखिएगा।
Question number fifteen, I C B N stand for. ये N C E R T ने बेटा क्लास इलेवन की फर्स्ट बुक में आपको पहले चैप्टर में बताया है, जिसमें आई सी बी एन का मतलब होता है international code of botanical nomenclature. Plant का नाम रखने के लिए आई सी बी एन के कोड का यूज किया जाता है। Question number sixteen, which of the following is not a part of renal pyramid. बेटा रीनल पिरामिड का मतलब मेडुलरी पिरामिड से, तो मेडुलरी पिरामिड को जरा याद करिए, यानी मेडुला को याद करिए। आप कॉर्टेक्स और मेडुला की अगर बात करते हैं बेटा, तो कॉर्टेक्स में कौन कौन से पार्ट होते हैं? Bowman capsule, glomerulus, P C T, D C T part जो होते हैं बेटा वो कॉर्टेक्स में होते हैं। और मेडुला में कौन कौन होता है? लूप ऑफ हेनले हो जाएगा, कलेक्टिंग डक्ट कॉर्टेक्स से मेडुला तक हो जाएगी, और जो लूप ऑफ हेनले उसके सराउंडिंग में क्या है? Peritubular capillaries. तो बेटा peritubular capillaries, loop of Henle, collecting duct, ये तो मेडुला में होंगी, लेकिन मेडुला में कौन नहीं होगा? कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, यानी पी सी टी और डी सी टी बेटा कॉर्टेक्स में होते हैं, ये मेडुला रीजन में नहीं पाए जाते। और यही पूछा गया कि कौन मेडुला रीजन में नहीं पाया था। अब यहाँ पर सीधे नहीं लिखा है, रीनल पिरामिड का पार्ट आपसे पूछा गया कौन नहीं, तो renal pyramid actually medullary pyramid है, यानी मेडुला का कौन पार्ट नहीं, तो P C T, D C T, Bowman capsule और ग्लोमेरुलस, ये मेडुला के पार्ट नहीं, ये कॉर्टेक्स में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ये एन सी ई आर टी के बाहर का है। In bitegmic type of ovule, ये मैंने आपको पढ़ाया है बेटा, यही जो एन टी ए के दो टेस्ट मैंने अपलोड किए उसमें मैंने आपको समझाया था। Bitegmic type of ovule, nucellus is dash dash and the number of integument. बेटा बाइटेगमिक का मतलब इंटेगमेंट का नंबर दो हो जाएगा, तो दो ऑप्शन में दो आपको दिया गया है, दो ऑप्शन तो खत्म हो गए, क्योंकि बाइटेगमिक में दो इंटेगमेंट होते हैं, यूनिटेगमिक में एक इंटेगमेंट होता है, और बाइटेगमिक जो ओव्यूल होते हैं बेटा उनमें न्यूसेलस वेल डेवलप होता है और दो इंटेगमेंट होते हैं, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Question number eighteen, carbohydrate are commonly found as starch in plant storage organ. Which of the following five properties of starch make it useful as a storage material? बेटा स्टार्च को प्लांट इसलिए स्टोर करता है क्योंकि ये केमिकली नॉन रिएक्टिव है। स्टार्च केमिकली नॉन रिएक्टिव और ऑस्मोटिकली इनएक्टिव है, तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी बी और डी की वजह से केमिकली नॉन रिएक्टिव और ऑस्मोटिकली इनएक्टिव होने की वजह से प्लांट इसे स्टोर करता है अपने स्टोरेज ऑर्गन में। Question number nine, senescence in plant is inhibited by. Senescence मतलब बुढ़ापा, तो सेनेसेंस को रोकने का काम साइटोकाइनिन करता है, जबकि एब्सिसिक एसिड सेनेसेंस को प्रमोट करता है, लेकिन सेनेसेंस को रोकता कौन है? Cytokinin. Question number twenty, a cell increase in volume if the external medium. सीधे एन सी ई आर टी की लाइन है, अगर किसी सेल को हाइपोटोनिक मीडियम में रखा जाए तो वो स्वेल कर जाएगी, हाइपरटोनिक में रखेंगे तो श्रिंकेज हो जाएगा, प्लाज्मोलिसिस हो जाएगी, और आइसोटोनिक में कोई चेंज नहीं होगा, सेल फ्लैसिड होगी।
चलिए बेटा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में आपसे पूछा गया कि if the phytoplankton are destroyed in the sea then. बेटा देखिए फाइटोप्लैंक्टन की अगर बात की जाए तो फाइटोप्लैंक्टन फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल का फॉर्मेशन करते हैं, टी वन का फॉर्मेशन करते हैं फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल। और बेटा जो फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल होता है उन्हें प्राइमरी प्रोड्यूसर का नाम दिया जाता है। फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल को प्रोड्यूसर कहा जाता है। अब अगर फाइटोप्लैंक्टन को बेटा डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा सी में तो इसकी वजह से क्या होगा आप सोचिए। अगर फाइटोप्लैंक्टन ही नहीं रहेंगे तो प्रोड्यूसर नहीं रहेंगे इसका मतलब, और प्रोड्यूसर नहीं रहेंगे तो जो फूड चेन है बेटा वो फूड चेन अफेक्ट हो जाएगी। और फूड चेन अफेक्ट होने का मतलब ये कि अगर फाइटोप्लैंक्टन नहीं रहेंगे तो फाइटोप्लैंक्टन के ऊपर जू प्लैंक्टन फीड करते हैं, तो जू प्लैंक्टन भी नहीं रहेंगे, और जू प्लैंक्टन के ऊपर मछलियां फीड करती हैं तो मछलियां भी नहीं बचेंगी, यानी पूरा इकोसिस्टम तबाह हो जाएगा। चलिए बेटा अगला क्वेश्चन है which one of the following pair of organ include only the endocrine gland. अब बेटा पहला ऑप्शन दिया गया पैराथायरॉयड, ये एक एंडोक्राइन ग्लैंड है। सुप्रा रीनल, सुप्रा रीनल की बेटा बात करें तो सुप्रा रीनल ग्लैंड ये जो एड्रिनल ग्लैंड होती है बेटा उसी का दूसरा नाम है। एड्रिनल ग्लैंड को ही सुप्रा रीनल ग्लैंड कहते हैं, एनसीईआरटी में नहीं दिया गया बेटा। तो सुप्रा का मतलब होता है ऊपर, है ना, सुप्रा का मतलब ऊपर और रीनल का मतलब किडनी, तो ये एड्रिनल ग्लैंड किडनी के ऊपर पाई जाती है, इसलिए इसे सुप्रा रीनल ग्लैंड के नाम से जाना जाता है। अब ये दोनों ही केवल एंडोक्राइन ग्लैंड की तरह काम करती हैं, तो यही ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी ऑप्शन देखिए, पेनक्रियाज बेटा एंडोक्राइन ग्लैंड और एक्सोक्राइन दोनों की तरह काम करती है। टेस्टिस का भी डुअल फंक्शन होता है, ये स्पर्म को भी बनाता है और साथ ही साथ एंडोक्राइन ग्लैंड के रूप में काम करता है। ओवरी से एग का फॉर्मेशन भी होता है और एंडोक्राइन ग्लैंड के रूप में भी काम करती है। तो इसका मतलब है टेस्टिस, ओवरी और पेनक्रियाज केवल एंडोक्राइन ग्लैंड की तरह काम नहीं करते, इनके दूसरे काम भी हैं। जबकि पैराथायरॉयड ग्लैंड और सुप्रारेनल ग्लैंड केवल एंडोक्राइन ग्लैंड की तरह काम करते हैं, तो ये ऑप्शन आपका सही होगा। चलिए बेटा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में कहा है which one of the following pair is correctly match with regard to codon and amino acid coded by it. अब पहला ऑप्शन बेटा दिया गया C A C lysine. C A C की बेटा अगर हम बात करें तो सी ए सी हिस्टिडीन के लिए कोड करता है, ये हिस्टिडीन नाम की अमीनो एसिड के लिए कोड करता है, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत होगा। ए यू जी की बेटा बात करें तो ए यू जी आप जानते हैं मिथियोनिन के लिए कोड करता है, तो ये भी स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो जाएगा। यू यू ए ल्यूसिन के लिए कोड करता है, ये सही है। जबकि सी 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 की बात करें बेटा तो ये प्रोलीन के लिए कोड करता है। तो यहाँ पर बेटा आपसे करेक्ट पूछा गया तो सी स्टेटमेंट करेक्ट है, बाकी तीनों इनकरेक्ट हैं।
अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान है, which of the following is also called amphibians of plant kingdom. तो बेटा ब्रायोफाइट को एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम कहा जाता है, क्योंकि आप जानते हैं कि जो ब्रायोफाइट होते हैं ये पानी के बाहर रहते तो हैं, लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान गैमीट ट्रांसफर के लिए पानी पर डिपेंड करते हैं, इसलिए इन्हें एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम के नाम से जाना जाता है। अगला पॉइंट क्वेश्चन देखिए, ड्यूरिंग हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन मतलब क्रॉसिंग के दौरान, offspring with hybrid vigour superior to both parent and are self pollinated for a few successive generation too. जब दो पेरेंट में बेटा क्रॉस कराया जाता है, मान लीजिए कैपिटल ए कैपिटल ए और स्मॉल ए स्मॉल ए, ये दो पेरेंट हैं, इसको मेल मान लीजिए और इसको फीमेल मान लीजिए। इन दोनों में जब क्रॉस कराया जाता है तो क्रॉस कराने से बेटा capital A small A progeny का फॉर्मेशन होगा। क्वेश्चन में कहा गया कैपिटल ए स्मॉल ए में हाइब्रिड वाइगर प्रोड्यूस हुआ, मतलब ये जो प्रोजनी है बेटा, ये प्रोजनी अपने दोनों पेरेंट से सुपीरियर है। अब करें इसका सेल्फ पॉलिनेशन कराया था, सेल्फ पॉलिनेशन का मतलब इसको इसी तरह के ऑर्गेनिज्म से क्रॉस कराया था कई जनरेशन तक, और ऐसा इसलिए कराया जाता ताकि होमोजाइगोसिटी को ऑब्टेन किया जा सके। तो ये बेटा एनसीईआरटी के बाहर का क्वेश्चन है। होमोजाइगोसिटी को ऑब्टेन कराने के बाद जो ऑफस्प्रिंग होता है बेटा, जो प्रोजनी होता है, इसका कई जनरेशन तक सेल्फ पॉलिनेशन या सेल्फिंग कराई जाती है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस बहुत आसान सा क्वेश्चन है। During cell growth D N A synthesis take place. D N A synthesis कह सकते हैं या आपसे एग्जाम में डी एन ए रेप्लिकेशन कहा जा सकता है। तो डी एन ए सिंथेसिस या डी एन ए रेप्लिकेशन बेटा सभी लोग जानते हैं एस फेज में होता है। ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, deficiency of enzyme A D A causes. A D A adenosine deaminase है ना, एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम की बेटा अगर हम बात करते हैं तो एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम की जो डेफिशिएंसी होती है बेटा, इसकी वजह से स्किड नाम की डिजीज होती है, severe combined immuno deficiency syndrome, जिसे स्किड के नाम से जाना जाता है। अभी हाल ही में प्रियंका चोपड़ा की एक मूवी आई थी the sky is pink, वो इसी बीमारी पर आधारित थी, SCID, severe combined immunodeficiency syndrome. इस बीमारी में बी और टी लिम्फोसाइट दोनों का फॉर्मेशन नहीं होता है। एनसीईआरटी में बेटा नहीं दिया गया, लेकिन अगर आपके क्लास नोट्स होंगे, इंस्पेक्शन आपके पास होगी, बायोनीट होगी, तो उन दोनों जगह पॉइंट आपको दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए बेटा, Cellulose is a polymer of. Cellulose की बेटा अगर बात करें तो ये बीटा ग्लूकोज का पॉलीमर है, ये भी एनसीईआरटी ने आपको नहीं लिखा है। तो यहां से देखिए यहाँ पर अल्फा ग्लूकोज भी है और बीटा ग्लूकोज भी है, तो सेलुलोज बीटा ग्लूकोज का पॉलीमर होता है, ये आपको याद करना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस में पूछा गया which of the following is an edible fungus. कौन सा फंगस है जिसको खाया जा सकता है? तो बेटा अगेरिकस की अगर हम बात करें, इसे कॉमनली मशरूम के नाम से जाना जाता है, मार्केट में बिकता हुआ दिखाई देता है। आप रेस्टोरेंट जाते हो वहां पर मटर मशरूम शादी बारात में जाते हैं वहां पर भी मटर मशरूम की सब्जी आप खूब उड़ाते हैं। तो ये जो अगेरिकस है बेटा ये एडिबल मशरूम है। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी पे हम चलते हैं। Left shift of oxy haemoglobin curve is noticed under. बेटा लेफ्ट और राइट शिफ्टिंग की कंडीशन मैंने आपको क्रैश कोर्स में बताई थी। तो लेफ्ट शिफ्टिंग की जो कंडीशन होती है लो टेम्परेचर और हाई पी एच की कंडीशन में लेफ्ट शिफ्टिंग होती है। टेम्परेचर कम है, पी एच अगर ज्यादा है, या फिर आप कह सकते हैं low hydrogen ion, low hydrogen ion है ना, या फिर आप कह सकते हैं low carbon dioxide, carbon dioxide कम है, हाइड्रोजन आयन कम है, टेम्परेचर कम है, और अगर हाइड्रोजन आयन कम होंगे तो ऑब्वियस है पी एच बढ़ जाएगा। तो इन सभी कंडीशन में लेफ्ट शिफ्टिंग होगी। और इसका उल्टा कर दीजिए, high temperature, high hydrogen ion, high C O two, low P H, तो राइट शिफ्टिंग हो जाएगी। अगले सवाल पे चलिए, if a homozygous tall plant is cross with homozygous dwarf plant the offspring will be. Homozygous tall का मतलब बेटा कैपिटल टी कैपिटल टी, इसका क्रॉस होमोजाइगस ड्वार्फ से करा रहे हैं स्मॉल टी स्मॉल टी, है ना। तो अब जब इनमें क्रॉस कराएंगे बेटा तो देखिए यहाँ पर गैमीट आप क्या बनाओगे, कैपिटल टी, यहाँ पर गैमीट स्मॉल टी बनेगा, और इनका क्रॉस जब होगा गैमीट का तो कैपिटल टी स्मॉल टी बनेगा, और कैपिटल टी स्मॉल टी कैसा होगा, टॉल होगा। तो अगर होमोजाइगस टॉल और होमोजाइगस ड्वार्फ प्लांट का क्रॉस कराओगे तो सभी टॉल प्लांट आपको मिलेंगे। तो ये क्रॉस करके आप निकाल सकते हो, ये रट्टा नहीं मारना है आपको। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू बेटा ये एनसीईआरटी में आपको नहीं दिया गया था, pollination in Pinus is. Pinus की बात करें बेटा जिम्नोस्पर्म का मेंबर है और सभी जिम्नोस्पर्म में विंड के द्वारा पॉलिनेशन होता, सभी जिम्नोस्पर्म में विंड पॉलिनेशन होता और विंड पॉलिनेशन को एनिमोफिली कहा जाता। तो पाइनस एनिमोफिलस होता है। एंटोमोफिलस मतलब इंसेक्ट के द्वारा होने वाला पॉलिनेशन, हाइड्रोफिलस मतलब वाटर से होने वाला पॉलिनेशन, मलेकोफिलस का मतलब होता है मोलस्क से होने वाला पॉलिनेशन। तो ये भी एनसीईआरटी के बाहर का पॉइंट है बेटा। एनटीए कह रहा है कि आगे के टेस्ट वो इसी एनसीईआरटी से देगा, लेकिन ये टेस्ट नंबर फाइव मैं आपको करा रहा हूं और देखिए कितने सारे क्वेश्चन ऐसे जो एनसीईआरटी के बाहर से पूछे जा रहे हैं। तो मैं इसीलिए कह रहा हूं कि आप इसके लिए पूरी तरीके से प्रिपेयर रहिए कि आपके neet में हो सकता है एनसीईआरटी के बाहर से क्वेश्चन आए। और जो दोपहर में बारह बजे मैं सेशन करा रहा हूं बेटा, स्पेशल सरप्राइज सेशन, उसको जरूर ज्वाइन करिए। डेली बेसिस पे बहुत सारी बातें आप सीखेंगे। Question number thirty three, select the correctly match pair among the following. पहला है सोलोनेसी पल्सेस, गलत है बेटा, जो पल्सेस हैं ये फैबेसी फैमिली से बिलोंग करती हैं, तो ये गलत स्टेटमेंट हो जाएगा। फैबेसी से पी बिलोंग करता है, एकदम सही है। ब्रेसिकेसी से वीट बिलोंग करता है, गलत है बेटा, वीट की फैमिली पोएसी हो जाएगी, तो ये भी गलत हो जाएगा।
लेगुमिनोसी सनफ्लावर बेटा सनफ्लावर की फैमिली होती है एस्टेरेसी, एस्टेरेसी सनफ्लावर की फैमिली है, तो केवल बी स्टेटमेंट करेक्ट है, बाकी सभी इनकरेक्ट हैं। Question number thirty four, the enzyme produced by streptococcus. बेटा स्ट्रेप्टोकॉकस के द्वारा जो एंजाइम प्रोड्यूस किया जाता है बेटा उस एंजाइम का नाम है स्ट्रेप्टोकाइनेज, स्ट्रेप्टोकाइनेज है ना। देखिए स्ट्रेप्टो यहाँ भी लगा है और स्ट्रेप्टो यहाँ भी, स्ट्रेप्टोकाइनेज। और जो स्ट्रेप्टोकाइनेज है ये ब्लड क्लॉट को डिसॉल्व करता है, क्लॉट बस्टर के तौर पे इसका यूज किया जाता है और ये उन पेशेंट को दिया जाता है जिनमें हार्ट अटैक की संभावना होती है, जिनमें मायोकार्डियल इन्फेक्शन हो सकता है, हार्ट अटैक हो सकता है। एम आई वाले पेशेंट को स्ट्रेप्टोकाइनेज दिया जाता है जो कि स्ट्रेप्टोकॉकस नाम के बैक्टीरिया से ऑब्टेन किया जाता है। Question number thirty five, nucellar embryo is. बेटा देखिए न्यूसेलर का मतलब है न्यूसेलस की सेल से बनने वाला एम्ब्रियो है ना। न्यूसेलस की सेल कैसी होती है? डिप्लॉयड होती है, तो इसका मतलब है न्यूसेलर सेल से बनने वाला जो एम्ब्रियो होगा वो डिप्लॉयड होगा। तो दो ऑप्शन तो ऐसे ही खत्म हो जाते हैं। अब ये एपोमिक्सिस के द्वारा बनता है और एपोमिक्सिस से बनता है, इसलिए इसे एपोमिक्टिक डिप्लॉयड एम्ब्रियो कहा जाता है। ये भी बेटा एनसीईआरटी में डायरेक्टली आपको नहीं दिया गया। हाँ, एपोमिक्सिस के बारे में जरूर आपको बताया गया है कि बिना फर्टिलाइजेशन के अगर सीड का फॉर्मेशन होता है तो उसे एपोमिक्सिस के नाम से जाना जाता है और एपोमिक्सिस में जो एम्ब्रियो बनता है उसे एपोमिक्टिक डिप्लॉयड कहा जाता है। Question number thirty six, placenta produces which hormone. बेटा प्लेसेंटा से प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन निकलता है। प्रोजेस्ट्रॉन के अलावा अगर मैं आपको बताऊं तो H P L human placental lactogen का सिक्रेशन होता है, ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन का फॉर्मेशन होता है यानी एच सी जी हो गया, एच पी एल हो गया, प्रोजेस्टोजन का सिक्रीशन प्लेसेंटा से होता है, तो ये आप अच्छी तरीके से ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में आपसे क्या पूछा गया, plasma membrane help in. Plasma membrane की बात करें तो पहला ऑप्शन लिखा transportation of only water in and out of cell. नहीं बेटा, वाटर के अलावा मिनरल हो गया, फूड मटेरियल हो गया, उनका भी ट्रांसपोर्ट होता है, ओनली लिख दिया इसलिए गलत हो गया। प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रोटीन की सिंथेसिस नहीं करती है, गलत है। न्यूक्लिक एसिड की सिंथेसिस भी नहीं करती। हाँ, ऑस्मो रेगुलेशन इसका काम जरूर है। ऑस्मो रेगुलेशन का मतलब वाटर के बैलेंस को मेंटेन करने में plasma membrane important role play करती है। Question number thirty eight, catching, processing और selling of fish, shellfish और other aquatic animal is named as. इसे बेटा पिशी कल्चर के नाम से जाना जाता है, क्योंकि पिसी टर्म कहाँ से आया, पाइसेस से, है ना, ये पाइसेस से आया है। पाइसेस में किसके, मछलियों को रखा जाता है, तो मछलियों को पालना, बेचना, पकड़ना, ये सब पिसी कल्चर टेक्निक में आता है।
मत्स्य उद्योग में आता है। Question number thirty nine, the tangential as well as radial wall of the endodermal cell. Root में एंडोडर्मिस की जो सेल होती है उनमें डिपोजिशन होता है water impermeable waxy substance called suberin. तो सुबरिन का बेटा जो डिपोजिशन होता है वो किस फॉर्म में होता है, ये आपको सीधे याद रखना है, एनसीईआरटी का पॉइंट है, कैस्पेरियन स्ट्रिप के फॉर्म में। कैस्पेरियन स्ट्रिप यानी पूरी पट्टी के रूप में सुबरिन का डिपोजिशन होता है एंडोडर्मिस के रूप में, और इसलिए एंडोडर्मल सेल वाटर के लिए इम्परमेबल हो जाती हैं। Companion cell are closely associated with, phloem में बेटा जो कंपेनियन सेल होती हैं वो सिव ट्यूब एलिमेंट के साथ क्लोजली एसोसिएटेड होती हैं, और सिव ट्यूब में मैचुरेशन पर न्यूक्लियस नहीं होता है, तो कंपेनियन सेल का न्यूक्लियस सिव ट्यूब के फंक्शन को कंट्रोल करने का भी काम करता है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस में आपसे पूछा गया Bali, Java and Caspian are. तो बेटा बाली, जावा, कैस्पियन की अगर बात करते हैं तो ये तीन सब स्पीसीज हैं टाइगर की। एनसीईआरटी ने तो टाइगर लिखा है, लेकिन बेटा यहाँ पर नाम है पैंथेरा टिग्रिस। तो पैंथेरा टिग्रिस किसका साइंटिफिक नेम है? टाइगर का। तो बाली, जावा, कैस्पियन ये तीनों सब स्पीसीज हैं, ध्यान दीजिएगा, these are the sub species of the tiger. Question number forty two, fusion of male gamete with polar nuclei of embryo sac is known as. करें कि मेल गैमेट का बेटा फ्यूजन हो रहा है पोलर न्यूक्लियाई से एम्ब्रियो सैक के अंदर, तो एक मेल गैमेट जब दो पोलर न्यूक्लियाई से फ्यूज करता है तो मतलब तीन न्यूक्लियाई यहाँ पर फ्यूज कर रहे हैं, that is named as triple fusion. ये डबल फर्टिलाइजेशन का हिस्सा जिसे ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं। ट्रिपल फ्यूजन से पेन का फॉर्मेशन होता है और पेन से आगे चल के एंडोस्पर्म का डेवलपमेंट होता है। Question number forty three, select the wrong statement. इसमें से गलत स्टेटमेंट आपको बेटा बताना है। पहला स्टेटमेंट है bacterial cell wall is made up of peptidoglycan, सही है। Pili and fimbriae are mainly involve in motility, गलत है बेटा। पाइली और फिम्ब्री का मेन जो रोल होता है वो अटैचमेंट में होता है, ये बैक्टीरिया को अटैच करने का काम करती है होस्ट सेल के साथ में, या फिर चट्टानों से रॉक्स अटैच करने का काम करती हैं, तो यही रॉन्ग स्टेटमेंट है। साइनोबैक्टीरिया लैक फ्लैजिलेटेड सेल, एकदम सही, साइनोबैक्टीरिया में कोई भी फ्लैजिला नहीं पाए जाते हैं। Mycoplasma is a wallless micro organism, ये भी सही। तो गलत स्टेटमेंट क्या है? बी, तो यही आपका आंसर हो जाएगा क्योंकि आपसे रॉन्ग स्टेटमेंट पूछा है बेटा। देखिए जब करेक्ट और इनकरेक्ट पूछता है तो वहां पर उस क्वेश्चन से आपके चार पॉइंट क्लियर होते हैं, इस क्वेश्चन से आपके चार पॉइंट क्लियर हो जाएंगे। Question number forty four, if plant material is dried and burn in a crucible the residue would contain. करें अगर प्लांट मटेरियल को, प्लांट की पत्तियों को जलाया जाए बेटा, तो जलाने पर हमें क्या क्या चीजें मिलेंगी? Oxide and carbonate of about ten element हमें, और ये आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि इसका जिक्र बायोलॉजी में तो नहीं किया गया, हो सकता है एनसीईआरटी में कहीं पे लिखा हो, अगर आपको पता हो तो आप इसके बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा, है ना।
जो ऑक्साइड और कार्बोनेट होते हैं टेन डिफरेंट एलिमेंट के, वो हमें मिलेंगे अगर क्रूसिबल के अंदर ड्राइड प्लांट पार्ट को जलाया जाए। अब इस तरह का क्वेश्चन मैंने भी आज तक कभी नहीं देखा, ना तो कभी प्रीवियस ईयर में आया है, ना कहीं पर आपको किसी भी सॉल्व पेपर में आपको मिलेगा। एकदम नया टाइप का क्वेश्चन है और इसका आंसर तो मैं भी नहीं जानता था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव में पूछा, in the T C A cycle F A D S two is form during. T C A cycle में बेटा F A D S two का, टीसीए साइकिल क्या पहले ये जान लीजिए, क्रेब्स साइकिल का ही नाम है T C A cycle. Tri carboxylic acid cycle में F A D S two का फॉर्मेशन बेटा तब होता है जब सक्सिनिक एसिड से फ्यूमेरिक एसिड बनता है। सक्सिनिक एसिड को सक्सिनेट कह सकते हैं, फ्यूमेरिक को फ्यूमरेट कह सकते हैं। तो सक्सिनिक एसिड से फ्यूमेरिक एसिड के दौरान F A D S two का फॉर्मेशन होता है। चलिए बेटा क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स में पूछा मलेरियल पैरासाइटिज। तो पहले आप ये जान लीजिए मलेरियल पैरासाइट बेटा होता है प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम से मलेरिया नाम की डिजीज होती है, तो ये मलेरियल पैरासाइट हो गया। और ये डाइजेनेटिक होता है बेटा। डाइजेनेटिक का मतलब है इसको अपनी लाइफ साइकिल पूरी करने के लिए दो होस्ट चाहिए, एक प्राइमरी होस्ट चाहिए और दूसरा सेकेंडरी होस्ट चाहिए। बेटा प्राइमरी होस्ट वो होता है जिसमें डिजीज होती है, तो मैन प्राइमरी होस्ट हो जाएगा, और जो सेकेंडरी होस्ट होता है बेटा ये female anopheles mosquito. Female anopheles mosquito की अगर हम बात करते हैं तो फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो यहाँ पर सेकेंडरी होस्ट होगी। Question number forty seven, the P H of the digestive juices within the human small intestine between seven point five to eight point five, this environment is slightly. बेटा अब ये आपसे क्या पूछा गया है कि पीएच सात से ज्यादा, अगर सेवन पीएच होता तो न्यूट्रल होता है, सात से कम होता है तो उसे एसिडिक कहते हैं आप, है ना, और अगर सात से ज्यादा होता है तो उसे आप क्या कहते हैं, बेसिक कहते हैं, या फिर आप एल्कलाइन कहते हैं। तो फिर अब सीधा सा आंसर हो जाएगा कि जो स्मॉल इंटेस्टाइन का एनवायरनमेंट है वो कैसा हो जाएगा, बेसिक हो जाएगा। अब ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, केमिस्ट्री पढ़ के भी आप इसे कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस में क्या पूछा गया देखिए, फ्लॉक्स, ये बेटा मैंने पहले भी करा, flocs produced in the secondary treatment plant of the sewage. Sewage treatment plant में बेटा जो फ्लॉक्स का प्रोडक्शन होता है, फ्लॉक्स किससे बना होता है, बैक्टीरिया और फंजाई से। मैंने फिगर पहले ही बना के दिखाया था कि फंजाई में बेटा इस तरीके से ये क्या है, these are hyphae, और इनके नेटवर्क को क्या कहते हैं, माइसीलियम, और इन्हीं के बीच में बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं इस तरीके से, और इसी को फ्लॉक्स के नाम से जाना जाता है, that is named as flocs. तो flocs is the composition of the, या आप कह सकते हैं मेश लाइक, जाल की तरह का structure, this is mesh like structure of bacteria and fungi.
Question number forty nine, during blood typing agglutination indicate that था। बेटा अब यहां पर ये क्वेश्चन आप एनसीईआरटी पढ़ के तो नहीं कर सकते हो। ब्लड टाइपिंग एग्लूटिनोजन, एग्लूटिनोजन क्या होता है बेटा? एंटीजन होता है ना। जो एग्लूटिनेजन है बेटा ये एंटीजन को रिप्रेजेंट करता है। तो जो ब्लड ग्रुपिंग होता है बेटा वहां पर एंटीजन ये डिसाइड करता है कि ब्लड ग्रुप कैसा होगा। तो बेटा आरबीसी की जो मेम्ब्रेन होती है उसके ऊपर एंटीजन प्रेजेंट होते हैं और यही एंटीजन डिसाइड करते हैं ब्लड ग्रुपिंग को। जैसे अगर आपकी आरबीसी है ये और उसकी मेम्ब्रेन के ऊपर ए एंटीजन है तो आपका ब्लड ग्रुप ए हो जाएगा। अगर आपकी आरबीसी की मेम्ब्रेन पे बी एंटीजन है तो आपका ब्लड ग्रुप बी हो जाएगा। अगर आपकी आरबीसी की मेम्ब्रेन पे ए और बी दोनों एंटीजन है तो आपका ब्लड ग्रुप ए बी हो जाएगा। और अगर आपकी आरबीसी की मेम्ब्रेन पे कोई एंटीजन नहीं तो आपका ब्लड ग्रुप जीरो यानी ओ हो जाएगा। एक्चुअली ओ भी जीरो सिस्टम था जिसको पढ़ते पढ़ते हमने ए बी ओ बना दिया है। Question number fifty, the statement tiger is an apex of food chain indicate. Tiger अगर फूड चेन के अपेक्स पे है तो इसका मतलब ये है कि टाइगर हैज मेनी इनेमीज, उसके बहुत सारे दुश्मन हैं। नहीं बेटा इसका मतलब नहीं है। टाइगर हैज मैक्सिमम बायोमास, ये भी गलत है। टाइगर का मिनिमम बायोमास होगा। टाइगर is omnivorous, ये भी गलत है बेटा। टाइगर कार्निवोरस मांसाहारी होता है, ओमनिवोरस का मतलब सर्वाहारी, जिससे ह्यूमन ओमनिवोरस है। Tiger is dependent upon a large number of herbivore, ये एकदम सही है। टाइगर अपेक्स पे तो इसका मतलब क्या है कि बेटा जैसे मान लीजिए ग्रास है, ठीक है, ग्रास को मान लेते हैं कि डियर ने खाया, हिरन ने खाया। अब इस डियर की अगर हम बात करते हैं तो इस डियर को मान लेते हैं कि लकड़बग्घे ने खाया, ठीक है, लकड़बग्घा ने इसे खा लिया। अब लकड़बग्घे को बाघ ने खा लिया, टाइगर ने। अब ऐसा भी हो सकता है कि डियर को भी बाघ खा ले, लकड़बग्घे को भी बाघ खा ले, तो इसका मतलब है tiger large number of herbivore पे डिपेंड करता है। अब ऐसा भी हो सकता है कि इस ग्रास को गोट खाए और गोट को कौन खा ले, बाघ खा ले, ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है। तो गोट भी एक हर्बीवोर है, डियर भी एक हर्बीवोर है, और जो बाघ है ये दोनों के ऊपर डिपेंड करता है। ऐसा भी हो सकता है कि ग्रास को कोई काऊ खाए और इस काऊ को बाघ खा ले। तो यानी tiger is dependent upon a large number of herbivore, ये बहुत सारे हर्बीवोर पे डिपेंड करता है। अगला क्वेश्चन बेटा ये भी एनसीईआरटी के बाहर का, correct sequence among the following. बेटा करेक्ट सीक्वेंस की अगर हम बात करते हैं तो बेटा पैलियोजोइक की ईरा है बेटा, युग जिन्हें कहते हैं, पैलियोजोइक ईरा, फिर मीसोजोइक ईरा या फिर सीनोजोइक ईरा। ये जो सीनोजोइक ईरा है बेटा ये करंट ईरा है जिसमें हम लोग हैं इस समय, इस ईरा का नाम है सीनोजोइक ईरा। मीसोजोइक ईरा वो ईरा था जब डायनासोर्स रहा करते थे इस धरती पर। डायनासोर के लिए कहते हैं Mesozoic era is the golden age of the reptiles, है ना। सीनोजोइक ईरा ये हमारा समय है, मनुष्य का समय है, तो ये सही यहाँ पर सीक्वेंस है, Palaeozoic, Mesozoic and Cenozoic.
क्वेश्चन नंबर बावन में आपसे कहा गया in human kidney is responsible for the storage of nutrients such as glycogen. गलत है बेटा, लीवर ग्लाइकोजन को स्टोर करता है, मसल स्टोर करती हैं। दूसरा आपसे कहा गया concentrate the urine by actively transporting water out of the filtrate. तो बेटा ये जो ह्यूमन किडनी है ये कंसंट्रेट करती है यूरिन को, लेकिन पैसिव एब्जॉर्प्शन के द्वारा। तो बेटा यहाँ पर चूंकि वाटर का आपको ट्रांसपोर्ट एक्टिवली बताया गया जो कि गलत है, पैसिव होता है। फिर कहा गया कि produces more dilute urine when the collecting duct become less permeable to water. तो ये एकदम सही है कि अगर कलेक्टिंग डक्ट वाटर के लिए लेस परमेबल होंगी तो इससे वाटर का रीअब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा और यूरिन डाइल्यूट हो जाएगी, तो ये सही है। डी में क्या कहा गया, respond to anti diuretic hormone by increasing urine output. बेटा ये भी गलत स्टेटमेंट, क्योंकि एंटी डायूरेटिक हार्मोन क्या करता है, ये एंटी डायूरेटिक हार्मोन D C T और कलेक्टिंग डक्ट से वाटर को रीअब्जॉर्ब कराएगा, और वाटर को रीअब्जॉर्ब कराएगा तो यूरिन आउटपुट इंक्रीज नहीं होगा बल्कि डिक्रीज होगा। ए डी एच हार्मोन यूरिन के थ्रू वाटर के लॉस को कम करता है, तो ये यूरिन आउटपुट को घटाता है। तो यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट बेटा सी हो जाएगा। Question number fifty three, failure of testis to descend in scrotal sac is known as. ये भी एन सी ई आर टी के बाहर का क्वेश्चन है, इसे क्रिप्ट ऑर्किडिज्म के नाम से जाना जाता है। इंस्पेक्शन में मैंने आपको पढ़ाया है, बायोनीट में इसका क्वेश्चन भी आपको दिया गया है। क्वेश्चन नंबर चौवन देखते हैं। The acellular, ध्यान दीजिएगा, acellular form of life could have originated around. Acellular कहते हैं या फिर नॉन सेलुलर। तो पहली जो बेटा नॉन सेलुलर फॉर्म है वो तीन हज़ार मिलियन साल पहले या three billion year ago appear हुई, और दो हज़ार मिलियन साल पहले first cellular form of life इस अर्थ पर अपीयर हुई। तो ये डेटा एन सी ई आर टी के हैं, आपको याद रखना है। Question number fifty five, metagenesis is seen in. बेटा मेटाजेनेसिस ओबिलिया में पाई जाती है। ओबिलिया में मेटाजेनेसिस का मतलब क्या है कि बेटा यहाँ पर जो पॉलिप और मेडुसा फेज होती है, पॉलिप और मेडुसा फेज जो बेटा होती है, पॉलिप मेडुसा में चेंज होता है, मेडुसा पॉलिप में चेंज होता है, इसी को अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहते हैं और अप्रोप्रिएटली इसे मेटाजेनेसिस कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर छप्पन में कहा गया largest known human gene is. तो बेटा सबसे बड़ा जो जीन है वो डिस्ट्रोफिन के लिए, जीन फॉर डिस्ट्रोफिन, ये एन सी ई आर टी में बेटा ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में आपको बताया गया है कि डिस्ट्रोफिन सबसे बड़ा जीन होता है, और अगर इस जीन की हम बात करें तो इसमें दो पॉइंट चार मिलियन बेसेस होते हैं बेटा, यानी चौबीस लाख बेस से बना होता है, जबकि एक एवरेज जीन में तीन हज़ार बेसेस होते हैं, लेकिन डिस्ट्रोफिन में दो पॉइंट चार मिलियन बेसेस प्रेजेंट होते हैं।
Question number fifty seven, what is true about rheumatoid arthritis. बेटा रूमेटॉइड अर्थराइटिस की अगर हम बात करते हैं तो ये एक तरह की ऑटो इम्यून डिजीज है, एनसीईआरटी ने बताई, तो ये सही है। और अर्थराइटिस में क्या होता है बेटा, इन्फ्लेमेशन ऑफ जॉइंट, तो ये भी सही है। तो इसका मतलब डी आंसर होगा, बोथ बी और सी यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट है। Question number fifty eight, stirred tank bioreactor have been designed for. ये बेटा अभी लेटेस्ट मैंने आपको क्रैश कोर्स में पढ़ाया है। स्टिर्ड टैंक बायोरिएक्टर को इसलिए डिजाइन किया जाता है ताकि जो ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी है पूरे बायोरिएक्टर में वो एक जैसी मेंटेन हो सके, इसलिए स्टिर्ड टैंक बायोरिएक्टर में स्टिरर का यूज किया जाता है। Question number fifty nine, when selection act to eliminate both the extreme from an array of phenotype, the frequency of intermediate type which is already present is more get increased, this type of selection is named as। बेटा नॉर्मली अगर आप किसी भी, ये मैंने आपको सिखाया, ये हार्डी विनबर्ग प्रिंसिपल का क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको ये दिखाया गया है, ठीक है, ये ग्राफ है। यहाँ पर इस ग्राफ में अगर आप देखेंगे तो तीन तरह के इंडिविजुअल होते हैं, लार्ज साइज के, स्मॉल साइज के और बीच में होते हैं मीडियम साइज के। अब मीडियम साइज के इंडिविजुअल ऑलरेडी सबसे ज्यादा पीक यहीं पर आपको मिल रही, और यहाँ क्या कह रहे हैं कि when selection act to eliminate both the extreme, यानी स्मॉल साइज और लार्ज साइज को एलिमिनेट कर रहे हैं, है ना, और frequency of intermediate type, intermediate मतलब medium type which is already present more, पहले से ज्यादा है, गेट इंक्रीज, इसको और इंक्रीज कर दिया जाए। तो अगर नेचर बेटा मीडियम साइज की पॉपुलेशन को सेलेक्ट करता, पीक और ज्यादा हाई होती, that is stabilising selection. बेटा हार्डी विनबर्ग प्रिंसिपल के क्वेश्चन करने का तरीका मैंने आपको सिखाया है, आज भी मैंने बारह बजे वाला जो सेशन लिया था उसमें भी क्वेश्चन करने का तरीका सिखाया था, तो उसको जरूर आप करिए। हार्डी विनबर्ग प्रिंसिपल के क्वेश्चन करने के तरीके के लिए आप वीडियो सर्च कर सकते हैं यूट्यूब पे, उसमें मेरी वीडियो आपको मिल जाएगी। इस चैनल पे आप सर्च करेंगे, मेरे नाम से सर्च करेंगे, आपको मिल जाएगी। थैलेमस is, thalamus की बेटा बात करते हैं तो thalamus is the base of the flower. ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में डायरेक्टली नहीं लिखा, लेकिन मैंने इंस्पेक्शन बुक में अपनी आपको बताया है, और अगर बायोनीट के क्वेश्चन आप करेंगे तो वहां पर भी आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में मिल जाएगा। Thalamus is the base of the flower. Question number sixty one में बेटा पूछा गया contraction of the ventricle in the heart begin by command from. बेटा चाहे वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन की बात की जाए, चाहे एट्रिया के कॉन्ट्रैक्शन की बात की जाए, इनको कमांड देता है एसए नोड। क्योंकि जो बेटा एसए नोड होता है, एसए नोड की अगर हम बात करते हैं तो एसए नोड से जो इंपल्स जनरेट होते हैं, इस एसए नोड को बेटा कहा जाता है पेस मेकर। इसे पेस मेकर कहा जाता है क्योंकि हार्ट के कॉन्ट्रैक्शन को, रिलैक्सेशन को यही कंट्रोल करता है। एसए नोड को एक नाम और दिया जाता है, this is also named as heart of heart. इसे हार्ट ऑफ हार्ट के नाम से भी जाना जाता है, इसे दिल का दिल कहा जाता है। Question number sixty two, In increasing order of organizational complexity which one of the following is correct sequence. तो बेटा यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो करेक्ट सीक्वेंस के हिसाब से ए ऑप्शन आपका सही होगा। स्पीसीज की अगर हम बात करते हैं तो स्पीसीज के बाद यहाँ पर जैसे ह्यूमन की बात करें बेटा, तो ह्यूमन एक स्पीसीज को रिप्रेजेंट करता है। अब ह्यूमन की जो स्पीसीज है इसकी छोटी छोटी पॉपुलेशन होती है, जैसे लखनऊ हो गया, दिल्ली हो गया, ये ह्यूमन स्पीसीज की पॉपुलेशन है। कई सारी पॉपुलेशन मिलकर कम्युनिटी बनाती हैं और कम्युनिटी से कम्युनिटी जो होती है जब इनके साथ एबायोटिक कंपोनेंट को जोड़ते हैं तो इकोसिस्टम का फॉर्मेशन होता है। Question number sixty three, what is true about B T toxin. ये लगातार NEET में सवाल आपसे बेटा पूछा था बीटी टॉक्सिन के बारे में। यहाँ पर क्या लिखा है पहले ऑप्शन में कि B T protein exist as active toxin in bacillus, गलत है बेटा, बैसिलस बैक्टीरिया में ये इनएक्टिव फॉर्म में पाया जाता है। फिर क्या लिखा था, activated toxin enter the ovaries of the pest, बेटा ओवरीज में नहीं मिड गट में एंटर करता, तो ये भी गलत है। The concern bacillus has antitoxin, ये भी गलत है बेटा, जो बैसिलस बैक्टीरिया उसमें टॉक्सिन होता है, एंटीटॉक्सिन नहीं होता है। फिर डी में लिखा था inactive protoxin get converted into active form in the insect gut, gut में भी मिड गट एपिथेलियम आप ध्यान रखेंगे तो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा, तो डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। Question number sixty four, Decibel is a standard abbreviation use for the quantitative expression of. बेटा डेसिबल की अगर हम बात करते हैं, ये देखिए डेसिबल है, ये डेसिबल बेटा साउंड को या नॉइज को मेजर करने की यूनिट है, तो नॉइज एक पोल्यूशन है और इसको मेजर करते हैं डेसिबल के द्वारा, तो यानी डेसिबल हम यूज करते हैं एक पर्टिकुलर पोल्यूटेंट, जो नॉइज है ये एयर पोल्यूटेंट का हिस्सा माना जाता है, तो इस पोल्यूटेंट को मेजर करने के लिए डेसिबल यूनिट का यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, ये भी आपको बेटा एनसीईआरटी में नहीं दिया गया, लेकिन अगर बायोनीट आपने की होगी चैप्टर वन तो उसमें आपको दिया गया है। Nicotiana sylvestris flower only during long days and Nicotiana tabacum, ये बेटा तंबाकू की दो अलग अलग जातियां हैं। निकोसियाना सिल्वेस्ट्रिस लॉन्ग डे में फ्लावरिंग करता है और टबैकम जो है शॉर्ट डे में फ्लावरिंग करता है। If raised in the laboratory under different photoperiod, they can be induced to flower at the same time and can be cross fertilized to produce self fertile offspring. What is the best reason to considering Nicotiana sylvestris and Nicotiana tabacum to be separate species? Question में आपसे कहा गया निकोसियाना सिल्वेस्ट्रिस और निकोसियाना टबैकम अलग अलग जातियां क्यों कंसीडर की जाती हैं, तो अर्नेस्ट मायर ने बताया कि इनमें रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन होता है, ये नेचर में इंटरब्रीडिंग नहीं कर सकती हैं और इसीलिए इसीलिए इन्हें अलग अलग स्पीसीज माना जाता है। ये बायोनीट में बेटा क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, प्रीवियस ईयर में एम्स में क्वेश्चन पूछा गया था।
Question number sixty six, Swiss cheese is ripened by, ये तो सीधे एनसीईआरटी में बेटा लिखा है, स्विस चीज की जो राइपनिंग होती है प्रोपियोनी बैक्टीरियम सेरमेनाई के द्वारा की जाती है, तो ये तो फैक्चुअल क्वेश्चन है, आपको याद होना चाहिए। Question number sixty seven, which of the following statement is are correct और इनकरेक्ट। अब एक एक ऑप्शन यहाँ पर पढ़ते हैं और फिर आंसर करते हैं, देखते हैं जरा यहाँ पर। पहले ऑप्शन में क्या दिया गया, A band for the muscle are dark and contain myosin, सही है। I band are light band and contain actin, ये भी सही है। During muscle contraction A band contract, गलत है बेटा, कॉन्ट्रैक्शन के दौरान ए बैंड में कोई चेंज नहीं होता है, तो ये गलत हो गया। वन टू सही है। फोर फोर में क्या लिखा है, the part between two Z line is called sarcomere, ये भी सही है। The central gap of thick filament not overlap by myosin filament is called H zone, ये भी गलत है बेटा। The central gap of thin filament not overlap by actin filament is named as H zone, तो ये भी गलत स्टेटमेंट है। तो बेटा वन टू और फोर करेक्ट हैं, जबकि थ्री और फाइव इनकरेक्ट है, तो सी आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा। Question number sixty eight, the second maturation division of mammalian ovum occur, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा। सेकेंड मैचुरेशन डिवीजन, या आप कह सकते हैं कि मियोसिस टू जो है बेटा, जो मियोसिस टू है ये कब होती है? तो मियोसिस टू तब होती है जब ओवम के अंदर स्पर्म एंटर कर जाता है फर्टिलाइजेशन से जस्ट पहले, फर्टिलाइजेशन से जस्ट पहले और स्पर्म के ओवम में एंटर करने के बाद, स्पर्म के एग में एंटर करने के बाद और फर्टिलाइजेशन से जस्ट पहले सेकेंड मियोटिक डिवीजन कंप्लीट होता है। Question number sixty nine, the most significant value of vegetative propagation is that. करें वेजिटेटिव प्रोपेगेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट किस वजह से है? तो पहला इसमें दिखाया गया कि it enable rapid production of genetic variation, गलत है बेटा। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एग्जांपल वेरिएशन नहीं आती है। It is means of producing a large population of individual genetically identical to parent, बिल्कुल सही। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन से हम जेनेटिकली आइडेंटिकल इंडिविजुअल को प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो ये सबसे सिग्निफिकेंट फीचर होता है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन का। Question number seventy, in photosynthesis for the fixation of one molecule of glucose the number of A T P and N A D P H required. बेटा एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल के लिए सिक्स सी ओ टू की जरूरत होती है, बारह N A D P H की जरूरत होती है और अट्ठारह ए टी पी की जरूरत होती है ना। तो आपसे ए टी पी और N A D P H पूछा गया तो अट्ठारह ए टी पी और बारह N A D P H की जरूरत होगी। वैसे ये एनसीईआरटी में आपको दिया भी गया है। चलिए बेटा क्वेश्चन नंबर इकहत्तर में आपसे पूछा गया था force of tension cohesion exceed root pressure. तो बेटा कोहेशन टेंशन का मतलब क्या हो गया, ट्रांसपिरेशन।
करें जो ट्रांसपिरेशन के द्वारा फोर्स जनरेट हो रहा है बेटा, ये फोर्स रूट प्रेशर की तुलना में ज्यादा होगा किस कंडीशन में? तो बेटा ट्रांसपिरेशन का रेट कब ज्यादा होगा? जब गर्मी बहुत ज्यादा होगी, यानी सनी डे की बात करें, जब खूब धूप होगी तो ट्रांसपिरेशन का रेट ज्यादा होगा, और ट्रांसपिरेशन का रेट ज्यादा होगा तो कोहेशन टेंशन के द्वारा जो फोर्स जनरेट होगा वो रूट प्रेशर की तुलना में ज्यादा हो जाएगा। ये भी एनसीईआरटी पढ़ के आप डायरेक्टली नहीं कर सकते हैं। Question number seventy two, what is true about the limbic system? बेटा लिम्बिक सिस्टम की अगर हम बात करते हैं तो लिम्बिक सिस्टम के लिए पहला ऑप्शन दिया गया it is a part of fore brain, एकदम सही है, फोर ब्रेन का हिस्सा है लिम्बिक सिस्टम। दूसरा the amygdala and hippocampus are part of it, ये भी सही है। It regulate sexual behaviour and emotional action, ये भी सही, यानी ऑल आंसर हो जाएगा। बेटा देखिए लिम्बिक सिस्टम क्या करता है, आप इसके लिए कोड याद करोगे सेम, यानी सेक्सुअल बिहेवियर को कंट्रोल करता है, इमोशनल रिएक्शन को कंट्रोल करता है और मोटिवेशन जो होता है, इन तीनों को लिम्बिक सिस्टम कंट्रोल करता है। जैसे यूट्यूब चैनल पे आप खूब मोटिवेशन ढूंढते हैं ना, तो जो मोटिवेशन आप ढूंढते हैं उसे कौन कंट्रोल करता है? लिम्बिक सिस्टम कंट्रोल करता है। Question number seventy three, which one of the taxonomic aid can give a comprehensive account of complete compiled information of any one genus or family or at a particular time। ध्यान दीजिएगा, ओनली वन जीनस और फैमिली, तो इसका मतलब है एक टैक्सॉन। अगर कोई टैक्सोनॉमिकल एड केवल एक टैक्सॉन की इंफॉर्मेशन देता है that is monograph. Mono का मतलब ही होता है वन, तो ये एनसीईआरटी ने डायरेक्टली लिखा हुआ है, लेकिन इस तरीके से नहीं लिखा। यहाँ पर क्या लिखा, वन जीनस और वन फैमिली, तो ये मोनोग्राफ को रिप्रेजेंट करेगा। Question number seventy four, opening of hepatopancreatic duct into duodenum is guarded by. ये भी सीधे एनसीईआरटी का पॉइंट है। हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट ड्यूोडेनम में जब ओपन होती तो इसको गार्ड करता है sphincter of Oddi. Question number seventy five, each lung is covered by a double layered pleura. The outer pleural membrane is in close contact with. Outer जो प्लूरल मेम्ब्रेन होती है उसे पेराइटल प्लूरा के नाम से जाना जाता है, इनर वाली को विसरल प्लूरा कहा जाता है। तो जो पेराइटल प्लूरा होती है बेटा, ये थोरेसिक लाइनिंग के संपर्क में होती है, और जो इनर विसरल प्लूरल मेम्ब्रेन होती है वो लंग सरफेस के क्लोज कॉन्टेक्ट में होती है। Question number seventy six, in sponges asexual reproductive structure is. बेटा अगर हम स्पॉन्जेस की बात करें तो यहाँ पर asexual reproductive structure endogenous budding होती है, एनसीईआरटी ने नहीं दिया है। हाँ, एनसीईआरटी ने जेम्यूल का जिक्र किया है, तो जो जेम्यूल होते हैं इन्हीं को इंटरनल बडिंग के नाम से जाना जाता है। तो इंटरनल के लिए यहाँ पर क्या टर्म आपको दिया गया, इंडोजिनस बडिंग आपको दिया गया। बेटा अगर इस तरह का neet का पेपर आएगा तो सोचिए कि कितनी मुश्किलें आपको हो सकती हैं, इसीलिए आपको एनसीईआरटी के बाहर की चीजें पढ़ने की जरूरत है। जो बारह बजे डेली मैं सेशन दोपहर में लेता हूँ दो घंटे का, उसमें मैं N C E R T के बाहर की बहुत सारी चीजें, ये सारे पॉइंट मैं आपको कवर कराता हूं, तो उसको आप जरूर करेंगे। Question number seventy seven, the precursor of tissue macrophages are. बेटा प्रिकर्सर का मतलब जिससे कोई चीज बनी हो, है ना। जैसे मान लीजिए कि मैं आपसे कहूं कि प्रोटीन का प्रिकर्सर क्या है, तो प्रोटीन किससे बनी है? अमीनो एसिड से, तो यानी amino acid are the precursor of protein, ठीक है। आपसे मैं पूछूं न्यूक्लिक एसिड का प्रिकर्सर क्या, तो आप कहेंगे न्यूक्लियोटाइड। हमारी बॉडी का प्रिकर्सर क्या है? सेल। तो यहां पर क्वेश्चन क्या पूछा गया, मैक्रोफेज का प्रिकर्सर क्या। मैक्रोफेज क्या होती है बेटा? जैसे लीवर में पाई जाती हैं कुफर सेल, है ना। लीवर में आपने कुफर सेल पढ़ी है, तो कुफर सेल एक मैक्रोफेज है, और इन मैक्रोफेज को कौन बनाता है? मोनोसाइट। तो जितनी भी मैक्रोफेजेस होती हैं, चाहे वो लीवर की कफर सेल हो या फिर लंग में डस्ट सेल पाई जाती हैं, इन सबको कौन बनाता है? मोनोसाइट बनाता है। तो monocyte are the precursor of the macrophages. Question number seventy eight, ये तो N C E R T की line, the secretion of which gland help in the lubrication of penis. तो बेटा जो बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड होती हैं, ये इनका सिक्रीशन पेनिस को लुब्रिकेट करता है ताकि जो इंसेमिनेशन है, जो कपुलेशन है, वो आसानी से हो सके। Question number seventy nine, which of the following is not a function of skeletal system. Skeletal system का कौन सा काम नहीं है? स्केलेटल सिस्टम मतलब बेटा बोन की मेनली बात हो रही, तो बोन मिनरल को स्टोर करते हैं, बिल्कुल सही बेटा। बोन लोकोमोशन में मदद करते हैं, बिल्कुल सही है। बोन, लॉन्ग बोन में एरिथ्रोसाइट यानी आरबीसीज बनती है, एकदम सही है। लेकिन बोन के द्वारा बॉडी हीट को प्रोड्यूस नहीं किया जाता, ये गलत है। तो यही आपसे पूछा गया कि कौन सा इनकरेक्ट है। Question number eighty, which element is required for germination of pollen grain. सीधे N C E R T ने दिया पॉलन ग्रेन के जर्मिनेशन के लिए बोरान की रिक्वायरमेंट होती है। चलिए बेटा क्वेश्चन नंबर इक्यासी में क्या पूछा गया, halophile differ from eubacteria. बेटा हेलोफाइल की अगर हम बात करें तो हेलोफाइल क्या है, आर्की बैक्टीरिया है बेटा, है ना, ये आर्की बैक्टीरिया होंगे। अब आर्की बैक्टीरिया you bacteria से कैसे अलग है, तो ये क्वेश्चन हमने पहले भी किया है। Having different cell wall and cell membrane structure, एकदम सही। आर्की बैक्टीरिया में डिफरेंट सेल मेम्ब्रेन और डिफरेंट सेल वॉल होती है you bacteria यानी ट्रू बैक्टीरिया की तुलना में। They survive in extreme condition, ये भी सही है। रिक्वायर ऑक्सीजन फॉर सर्वाइवल, ये गलत है बेटा, है ना। तो यहाँ पर डी ऑप्शन में कहा more than one option is correct, तो यानी डी आंसर सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट होगा, डी को आप करेक्ट करेंगे। बेटा देखिए जो हेलोफाइल होते हैं, हेलोफाइल की अगर हम बात करते हैं तो ये ऑब्लिगेट एनारोबिक होते हैं, मतलब इनको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होगी, अगर ऑक्सीजन आप प्रोवाइड करेंगे तो इनकी डेथ हो जाएगी। Question number eighty two, Density of population increases with, population density को कैपिटल एन से रिप्रेजेंट करते हैं और पॉपुलेशन डेंसिटी कब इंक्रीज करेगी? ई माइग्रेशन अगर इंक्रीज होगा तो पॉपुलेशन डेंसिटी घटेगी। ई माइग्रेशन मतलब पॉपुलेशन से कुछ इंडिविजुअल बाहर चले जाएंगे तो इससे तो पॉपुलेशन डेंसिटी घटेगी। इमिग्रेशन डिक्रीजेस, इमिग्रेशन डिक्रीज होगी तो पॉपुलेशन डेंसिटी डिक्रीज होगी। इमिग्रेशन मतलब दूसरी जगह से अगर लोग कम आएंगे तब भी पॉपुलेशन डेंसिटी घटेगी। मॉर्टेलिटी अगर इंक्रीज होगी, ज्यादा लोग पॉपुलेशन में डाई करेंगे तो इससे भी पॉपुलेशन कम होगी। आपसे क्वेश्चन में कहा है कि किस केस में पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ेगी, जब नेटिलिटी इंक्रीज होगी। नेटिलिटी इंक्रीज होने से पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ती है बेटा, क्योंकि नेटिलिटी का मतलब बर्थ। किसी पॉपुलेशन में अगर बच्चों का जन्म होगा तो ऑब्वियस है कि उस पॉपुलेशन की डेंसिटी इंक्रीज होगी। Question number eighty three, which of the following statement regarding decomposition is false. चलिए एक एक पढ़ते हैं। Warm and moist condition favour decomposition, सही एनसीईआरटी की लाइन है। Decomposition rate is slower if detritus is rich in lignin and chitin, ये भी सही है। अगर डेट्राइटस में लिग्निन और काइटिन ज्यादा है तो डिकम्पोजिशन का रेट स्लो होगा। अर्थवर्म is a detritivore, ये भी सही है। Precipitation of water soluble inorganic nutrient into soil horizon as unavailable salt is called mineralization, गलत है बेटा, इस प्रोसेस को लीचिंग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, तो यही आपका सही आंसर होगा क्योंकि आपसे फॉल्स पूछा गया है। Question number eighty four, select the wrongly match pair with regard to C four cycle. C four cycle के लिए कौन सा स्टेटमेंट गलत है? Primary C O two fixation product है पीजीए, ये गलत है बेटा, और यही आंसर आपका होगा क्योंकि आपसे रॉन्गली मैच पेयर पूछा है। पहला सी फोर साइकिल में सबसे पहले जो प्रोडक्ट बनता है वो ऑक्सैलोएसिटिक एसिड बनता है। Site of initial carboxylation mesophyll, ये सही है। Primary C O two acceptor P E P है, ये भी सही है। सी फोर प्लांट में मेज है, ये भी सही है। तो पहला ऑप्शन इनकरेक्ट है और यही आपको आंसर करना था। Question number eighty five, oxidative phosphorylation in eukaryote occur during. बेटा ऑक्सीडेटिव कह रहा है तो ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। फोटोफॉस्फोराइलेशन कहाँ होता है? क्लोरोप्लास्ट में। तो बेटा दो ऑप्शन माइटोकॉन्ड्रिया के हैं ना। अब देखिए दो ऑप्शन में एक में एनारोबिक है और एक में एरोबिक। तो ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन में ऑक्सीजन का यूज होगा और यहाँ पर एरोबिक रेस्पिरेशन इन माइटोकॉन्ड्रिया में oxidative photo sorry oxidative phosphorylation की वजह से एटीपी की सिंथेसिस होगी। Question number eighty six, the most important role of potassium ion is that. बेटा पोटेशियम आयन की अगर हम बात करते हैं तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट रोल ये है कि ये कई एंजाइमेटिक एक्टिविटीज को इन्फ्लुएंस करता है और कई प्लांट प्रोसेसेस को रेगुलेट करता है, जैसे पोटेशियम आयन स्टोमेटा की ओपनिंग और क्लोजिंग को रेगुलेट करने का काम करता है।
Question number eighty seven, which of the following is a copper containing protein acting as mobile electron carrier in thylakoid membrane. तो बेटा यहाँ पर कॉपर कंटेनिंग अगर हम प्रोटीन की बात करते हैं तो प्लास्टोसाइनिन हो जाएगा। प्लास्टोसाइनिन को पीसी से रिप्रेजेंट किया जाता है और ये एक मोबाइल इलेक्ट्रॉन कैरियर के तौर पे काम करती प्लास्टोसाइनिन। एनसीईआरटी में आपको नहीं दिया गया है। Question number eighty eight, diploblastic animal with radial symmetry. दो चीजें यहाँ पर देखनी है, रेडियल सिमेट्री और डिप्लोब्लास्टिक आपको देखना है बेटा। तो राउंड वर्म में तो बायलैटरल सिमेट्री होती, तो इसका काम तो पहले ही खत्म हो गया है ना। बायलैटरल सिमेट्री आपसे रेडियल पूछी गई। अर्थवर्म में बायलैटरल सिमेट्री तो ये भी खत्म। लिवर फ्लूक बायलैटरल सिमेट्री तो ये भी खत्म, क्योंकि राउंड वर्म एस्केलमिन्थ का मेंबर है, अर्थवर्म एनिलिडा का मेंबर है, लिवर फ्लूक प्लेटी हेलमिंथ का मेंबर है, तो इन तीनों में बायलैटरल सिमेट्री। हाइड्रा सीलेंट्रेटा का मेंबर है और सीलेंट्रेटा डिप्लोब्लास्टिक भी होते हैं और रेडियल सिमेट्री पाई जाती है, तो आपका आंसर डी हो जाएगा। Question number eighty nine, which organism is used as biocontrol agent of several plant pathogen. कौन सा ऑर्गेनिज्म बायो कंट्रोल एजेंट के रूप में काम करता है कई प्लांट पैथोजन के रूप में? तो आपका आंसर बेटा होगा Trichoderma. Trichoderma bio control agent है प्लांट पैथोजन के केस में। देखिए बैकुलो वायरस जो होता है बेटा वो इंसेक्ट से बचाता है और इंसेक्ट एक पेस्ट है, ये कोई पैथोजन नहीं है, ये एक पेस्ट आपसे कहा है पैथोजन से बचाने वाला। बैसिलस थुरिंजिएंसिस भी इंसेक्ट से बचाता है, ड्रैगन फ्लाई भी इंसेक्ट से बचाता है, तो ये पेस्ट से प्रोटेक्ट करता है। अगर पूछा जाता which organism is used as biocontrol agent of several plant pest, तो आपके ये तीन आंसर सही हो जाते हैं। लेकिन पैथोजन पूछा है बेटा, तो ट्राइकोडर्मा जो होता है ये पैथोजन से बचाने का काम करता है। क्वेश्चन नंबर नाइंटी में in the given diagram of antibody X indicate. तो बेटा एक्स जो आपको यहाँ पर दिखाया गया है ये एन टर्मिनल आपको दिखाए गए हैं, है ना, ये एन टर्मिनल है और ये सी टर्मिनल हो जाएंगे। तो बेटा जो एन टर्मिनल होते हैं इनकी तरफ क्या होती है, ये जो साइट आपको दिखाई गई है एन टर्मिनल की तरफ, ये एंटीजन बाइंडिंग साइट होती है। तो बेटा ये आपका एनटीए का test paper number five complete हुआ बेटा यहाँ पर। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक तो बनता ही है, नहीं पसंद आए तो डिसलाइक जरूर करिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा किस तरह का इंप्रूवमेंट आप चाहते हैं। आपको अच्छा लगा, आपको बुरा लगा, जैसा भी लगा आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे। मैं आगे और इसको इम्प्रूव करने की कोशिश भी करूंगा, क्योंकि मैं कोशिश ये कर रहा हूं कि हर क्वेश्चन में जितना भी एक्सप्लेनेशन हो सकता है मैक्सिमम वो सारा एक्सप्लेनेशन आपको प्रोवाइड करूं। तो इस वीडियो को बेटा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, अपने फ्रेंड को शेयर करिए और अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि neet की तैयारी को आप बेहतर तरीके से कर पाएं। और ये देखिए यहाँ पर एक बेल बनी हुई, सब्सक्राइब करेंगे फिर एक बेल आएगी, बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो जो भी वीडियो मैं अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलेगा। neet ट्वेंटी ट्वेंटी के लिए आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं।